Hi, good morning friends, आप लोग अच्छे होंगे। और पिछले Lecture वीडियो 10 में मैंने आप लोग को मोललता और मोललता का डेफिनेशन, उस पर संबंधित क्वेश्चन, ये सारी 9 और 10 में करा दिया। और अब ग्यारहवीं वीडियो की बात कर रहा हूँ। और इस Lecture वीडियो में आप लोगों को डिफरेंस मैं दिखाता हूँ कि difference between Molarity and Molality, तो अंतर क्या होगा, ठीक है। तो मैं सीधे सीधे लिख देता हूँ, आप लोग ध्यान देना। सबसे पहले मैं यहाँ क्वेश्चन, क्यों इस क्वेश्चन को लिख रहा हूँ, ये मैं इस क्वेश्चन पर क्यूबी लगाऊंगा। क्यूबी का मतलब ये है क्वेश्चन बैंक में ये मिलेंगे प्रश्न, अर्थात ये क्वेश्चन आ चुका है फाइनल एग्जाम में, ठीक है। बारहवीं के फाइनल एग्जाम में ये प्रश्न पूछता और आया भी है, ठीक है। तो यहाँ मैं भी डिवाइडर लगाता हूँ, ठीक ना। और यहाँ मैं लिखता हूँ अंतर प्रिय बंधु, याद रखना अंतर लिखा जाता है ऐसे ही करके दो भागों में डिवाइडर लगा करके, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आप लोग को ये बताना चाहूँगा, मेरा इधर रहेगा मोलरता, मोलरता, और जिसको कैपिटल एम बोलोगे मोलरता, और इधर लिखोगे मोललता, मोललता, ए स्मॉल एम लिखोगे। क्लियर प्रिय बंधु? सबसे पहली बात तो डेफिनेशन को डिफाइन करोगे। डेफिनेशन पहला, डेफिनेशन इसका भी पहला। तो पहला मैं लिखना चाहूंगा, ये ध्यान रहे, किसी विलयन, किसी विलयन के एक हजार एम एल या एक लीटर में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या को मोलरता कहते हैं। देखिए प्रिय बंधु, आप लोग यहाँ ये भी कह सकते थे कि क्योंकि डिफिनेशन पीछे मैंने लिखवाया था विलेय के मोलों की संख्या या ग्राम अणुओं की संख्या, उससे कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ लिखता हूँ, किसी विलयन के किसी विलयन के एक हजार ग्राम एक हजार ग्राम या एक केजी विलायक में उपस्थित, ठीक है, विलायक में उपस्थित उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या मोलों की संख्या की संख्या को मोललता कहते हैं। पॉइंट नंबर दो, एक बात हमेशा कॉपी में एक लाइन छोड़कर लिखना ताकि साफ दिखाई दे, ठीक है ना। नंबर दो में मैं लिखता हूं, आप लोग जानते हो इसे एम द्वारा एम द्वारा सूचित किया जाता है। आगे इसे भी लिख दिया जाए, इसे स्मॉल एम द्वारा सूचित सूचित किया जाता है।
इसमें कैपिटल एम और उसको स्मॉल एम द्वारा, ठीक है। अब ये लिखता हूं नंबर थर्ड में, इसका एसआई मात्रक है, इसका एसआई मात्रक मात्रक मोल प्रति लीटर, मोल प्रति लीटर, मोल लीटर इनवर्स होता है। जबकि इसमें क्या होता ये भी देख लीजिए, इसका एसआई मात्रक, इसका एसआई मात्रक मोल पर, मोल पर किग्रा का मतलब समझना किलोग्राम, ओके, मोल पर किलोग्राम अर्थात मोल केजी इनवर्स होता है, होता है। अब ये मैं बता दूं आप लोगों को, ये आयतन पर निर्भर करता है, पता है ना, तो लिखेंगे ये आयतन पर निर्भर निर्भर करता है। इसमें लिखोगे नंबर चार में, थोड़ा माफ कीजिएगा यहाँ नंबर चार होगा, नंबर चार में ये द्रव्यमान, द्रव्यमान पर निर्भर करता है। अगला, आप लोग ये भी जानते हैं, मैं बताया हूं कि जिस क्वांटिटी में आयतन उपस्थित रहती है वो क्वांटिटी ताप पर निर्भर करता है, यानी ताप का प्रभाव पड़ता है। तो लिखेंगे मोलरता पर, मोलरता पर ताप का प्रभाव पड़ता है। इसमें लिखोगे नंबर पाँच है मोललता मोललता पर ताप का प्रभाव प्रभाव नहीं पड़ता है, नहीं पड़ता है। अब आप लोग ऐसा करना, दोनों का सूत्र आप लोग जानते हो तो दोनों का सूत्र लिख लोगे कि m बराबर, चाहे हिंदी में लिख देना अच्छी तरह से, मोलरता इक्वल होगा, मोलरता इक्वल होगा विलेय का द्रव्यमान, विलेय का द्रव्यमान ग्राम में इंटू एक हजार बटा में लिखोगे विलायक, विलायक का द्रव्यमान इंटू विलयन का आयतन इन एमएल। देखिएगा ये विलयन है, का है, आयतन है। क्लियर, आप लोग ध्यान देंगे इस पर, ठीक है। मैं उसमें भी लिख देता हूँ इसी बात को, ठीक है। नंबर सिक्स में जरा देख लीजिएगा, मोललता, मोललता इक्वल होता है विलेय का द्रव्यमान, विलेय का द्रव्यमान ग्राम में इंटू एक हजार बाई विलेय का, विलेय का मोलर द्रव्यमान इंटू विलायक का द्रव्यमान, विलायक का द्रव्यमान इन जीएम का मतलब ग्राम। ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हुआ प्रिय बंधु। और जब भी ये क्वेश्चन पूछेगा, आप लोगों से पूछा भी है, तो वन मल्टीपल टू इक्वल दो नंबर में ही। तो अब आप लोग कहोगे सर ये बताओ, जब दो नंबर के क्वेश्चन आएगा तो इसमें से क्या हम लिखेंगे? तो दो नंबर के क्वेश्चन के लिए पहले डेफिनेशन को लिख देना और इसमें से जो मन करेगा वो लिख देना। ऐसे मैं बता दूं आप लोगों को कि दो नंबर की डेफिनेशन, दो नंबर के अंतर हो या तीन नंबर का अंतर हो, एक बात आपको इसमें ध्यान रखनी होगी कि हमेशा उत्तर एगो बढ़ाकर इसमें अंतर लिखा जाता है, ताकि ये गलत भी हो जाए तो अगली क्या, अगले वाले सही पर मिल जाए आपका, ठीक है। चलें आगे, ये बात आप लोग स्क्रीनशॉट कर लेना और मैं आगे ये इसी वीडियो में आप लोगों को बात करता हूँ। आप लोग को मोलरता भी खत्म हो गई, मोललता भी खत्म हो गई, आयतन प्रतिशत भी खत्म, द्रव्यमान प्रतिशत भी खत्म हो गया। उसके बाद ये दोनों आप लोग के अंतर भी मैंने क्या किया, आप लोग देख लेंगे इसको, ठीक है। ये आप लोग को ऑलरेडी क्या हो गई, ये भी खत्म हो गया यार, क्या है ये, मोलरता और मोललता में अंतर। अभी तक के सभी प्रश्नों में सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है, मोललता और मोलरता और मोललता में अंतर की।